डॉक्टर महेश बापूराव जोगी, मैं नेट सेट PhD degree pass किया हूँ और गए 5 दिन से हम लोग यहाँ पे साकड़ी उपोषण के लिए बैठे हैं। ये हमारा उपोषण जो है, अनशन जो है, वो पूना के जो संचालक है पूरे महाराष्ट्र के, वहाँ पे भी हमारे साथी लोग जो है अनशन के लिए बैठे हैं और उनके समर्थन में उनको सपोर्ट करने के लिए हम लोग इधर नागपुर में यहाँ पे बैठे हैं। हमारी पहली मांग ये है कि प्राध्यापक पद भर्ती जो है, जो शासन ने रोक के रखी है, वो सबसे पहले चालू होनी चाहिए, ये हमारी पहली डिमांड है। उसके बाद में हमारे जो प्राध्यापक है, जो 10-12 साल से CHB कर रहे हैं, उनको जो मानधन है उनका मानधन बढ़ना चाहिए और उनका सम्मान से जीने के लिए उनको अच्छा पेमेंट मिलना चाहिए, ये हमारी दूसरी मांग है। उसके बाद में जो वो CHB कर रहे हैं, उनका जो अनुभव है, जो अपनी सेवा दे रहे हैं, वो भी काउंट सर्विस में फुल टाइम होने के बाद में वो होना चाहिए, ये हमारी तीसरी मांग है। उसके बाद में हमारे मराठवाड़ा विद्यापीठ, औरंगाबाद विद्यापीठ में जो सहायक दूसरा पद जो है सामाजिक शास्त्र का, उसका भी पदमान्यता शासन ने देनी चाहिए। और आखिरी मांग ये है हमारी कि जो महाविद्यालय है नॉन ग्रांट, वो महाविद्यालय खैरात बांटी है शासन ने, वो पूरे बंद करने चाहिए। और शासन ने अपने स्तर पर जो शासकीय महाविद्यालय, जैसे हमारे सामने ही मॉरिस कॉलेज है, इस तरह से प्रत्येक तालुका में या जिला में एक महाविद्यालय निकालना चाहिए और वहाँ पे जो गरीब तबके से पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए हॉस्टल की भी व्यवस्था शासन ने करनी चाहिए। ये सब हमारी मांगे हैं। ये मांग को लेकर हम लोग यहाँ पर अनशन के लिए बैठे हैं। और आज का गुरु पूर्णिमा का दिन है और हमारा महाराष्ट्र, हमारा भारत देश अगर अच्छी तरह से डेवलप करना है तो हम लोगों को पहले हमारे विद्यार्थी जो है उनको अच्छा शिक्षण जो है वो या मिलना चाहिए। इसलिए हम लोग प्राध्यापक जो है, सहायक प्राध्यापक, उनकी पदों की भर्ती करनी चाहिए और शिक्षकों की भी साथ में भर्ती होनी चाहिए। ये हमारी यहाँ पे मांग है। और ये मांग हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री आदरणीय उद्धव बाला साहब जी ठाकरे ये ध्यान में रखते हुए हमारी मांग पूरी करेंगे। ऐसी हम ये गुरु पूर्णिमा के दिन का अवसर साधते हुए हम उनसे गुजारिश करते हैं और वो हमारी मांग पूरी करेंगे, ऐसी आशा यहाँ पे हम व्यक्त करते हैं।
लेकिन सर आपकी जो मांग है, आप ये जो मांग लेके बैठे और सरकार की तरफ से तो सब प्राइवेटाइजेशन हो रहा है सर, तो उसके बाद में आप जो मांग लेके बैठे तो सर एक तरफ प्राइवेटाइजेशन का जो सरकार मतलब डिक्लेयर कर दे रही है, दूसरी तरफ आप मांग लेके बैठे, तो आपको क्या लगता है कि सर आपकी ये मांगे है वो जायज है और सरकार पूरी करेगी करके?
देखिए, प्राइवेटाइजेशन की जो बात है वो बात अभी तक शिक्षण क्षेत्र में नहीं आई है। अगर सरकार की आगे जाके वैसी रणनीति है तो उनका विरोध हम पूरे तरह से यहाँ पे करेंगे और शिक्षण क्षेत्र में ये प्राइवेटाइजेशन नहीं आना चाहिए, ये हम सरकार को दिखा देंगे। क्योंकि सरकार को भी हमारे भरोसे ही हमारा जो काम है वो पड़ता है। क्योंकि आपने देखा होगा सरकार जो उनका जनगणना का ये सब जो बातें हैं शिक्षक के जरिए करते हैं और उनके शासकीय शिक्षक है उनके संस्था में है, इसलिए वो उनको काम देते हैं। लेकिन प्राइवेटाइजेशन भी ये सब तो नहीं करेंगे और वो लोग अपोज करेंगे, इसलिए हम सरकार को प्राइवेटाइजेशन शिक्षण क्षेत्र में नहीं आने देंगे। और ऐसा अगर करते हैं तो हम खुली दौर से उनका ये विरोध करेंगे और उनको ये सब करने नहीं देंगे। उसके लिए हम रास्ते पर उतर आएंगे और जितना हमसे होता है उतना हम मोर्चा निकालेंगे, निदर्शन करेंगे और जो भी करना है वो सब हम करेंगे और सरकार को कदापि शिक्षण क्षेत्र में प्राइवेटाइजेशन होने नहीं देंगे, ये हमारी मांग है।
लेकिन सर जो भी सरकार के खिलाफ मतलब धरना प्रदर्शन करता है, जो आवाज उठाता है, तो उनके ऊपर तो केस दर्ज हो जाता है, तो आपको क्या ऐसा डर नहीं है सर क्या वो आप भी आवाज उठा रहे हैं सरकार के खिलाफ में, तो क्या आपके ऊपर भी केस हो सकता है, आपकी आवाज दबाई जा सकती? क्योंकि आप हाल ही में देख रहे हैं कि जो भी सरकार के खिलाफ में जो आवाज उठा रहा है, हक की आवाज उठा रहा है, उनके ऊपर केस दर्ज हो जा रहे हैं। तो आपको ऐसा लगता नहीं सर आपके ऊपर भी केस दर्ज हो सकता है या आपकी आवाज भी दबाई जा सकती है?
देखिए, ये जो आवाज दबाने का काम है ये सरकार ने अगर किया तो हम लोग पूरा आमरण उपोषण जो है वो सरकार के ऊपर चालू कर देंगे। और वो उन्होंने कितनी भी दबाने की कोशिश की हमारी आवाज, तो हम सब तरीके से कल ही हमारे पास जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो सब लोग आए और उन्होंने हमारा इंटरव्यू लेके गए और उन्होंने सोशल मीडिया में ये सब बात फैलाने का मुद्दा उन्होंने चालू कर दिया। अभी आप देखेंगे कि यूट्यूब में, फेसबुक में, व्हाट्सएप में सभी जगह पे उन्होंने प्राध्यापकों की भर्ती होनी चाहिए और शिक्षकों की भर्ती होनी चाहिए, इसके लिए मुहिम छेड़ी है। अगर सरकार ऐसा कुछ करती है तो उनके अगेंस्ट में हम सब बच्चे को साथ में लेके पूरे सरकार के खिलाफ आवाज हम बुलंद करेंगे और ऐसा अगर वो करते हैं तो उनके लिए हम पूरे तबके से पूरी आवाज उठाएंगे। बात है, अगर ऐसा होता है तो हमको जैसे हमारे देश को आज़ादी दिलाने के लिए महात्मा गांधी जी को सामने आना पड़ा और पूरे लोगों को इकट्ठा करना पड़ा, उस तरह से हमको फिर हमारी जो आवाज़ है वो आवाज़ बुलंद करनी पड़ेगी। और सरकार के खिलाफ अगर वो अंग्रेजों का जरिया यहाँ पे अपनाते हैं और हम लोगों को दबाना चाहते हैं तो हम उनके अगेंस्ट में, उनके खिलाफ हमारी आवाज की तरह से बुलंद करेंगे और ये सब बातों का हम निषेध करते हैं।
सर, अभी आपका ये धरना प्रदर्शन कितने दिन चालू रहेगा सर?
जब तक हमारे हाथ में सहायक प्राध्यापक पद भर्ती का जीआर आता नहीं, तब तक हम लोगों का धरने आंदोलन जो है, अनशन जो आंदोलन है, वो सतत चलता रहेगा, ये हम आपको बता रहे हैं।